इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Windows 11 build 22000.160 के बग्स की। तो सबसे पहला बग है Clock app not updated. आपको तो पता ही होगा Windows 11 build 22000.160 में एक न्यू Clock App को इंट्रोड्यूस किया गया था, जो कि आपको फोकस सेशन के फीचर के साथ मिलती है। तो बहुत सारे यूज़र हैं जिनको ये Clock App उनके पीसी में देखने को नहीं मिली जब उन्होंने ये इस बिल्ड को अपने पीसी में अपडेट किया। वैसे तो माइक्रोसॉफ्ट ने बोल दिया था कि इसको धीरे धीरे रोल आउट किया जा रहा है, तो जो यूज़र डेव चैनल में है उन्हें धीरे धीरे ये Clock App का अपडेट उनके Microsoft Store में देखने को मिलेगा। मैंने जब अपने पीसी में ये बिल्ड अप इंस्टॉल किया तो मेरे पीसी में ये ऐप अपडेटेड नहीं मिला। तो इस वेबसाइट के अकॉर्डिंग ये एक प्रोसेस है, उसके अकॉर्डिंग आप जो Microsoft Store में इसका अपडेट देख सकते हो। इस वेबसाइट के अकॉर्डिंग हमें प्रेस करना होगा विंडो की प्लस are, तो प्रेस करते हैं विंडो की प्लस are, जिससे हमारा ये रन बॉक्स खुल जाएगा। यहाँ पे हमें टाइप करना है डब्ल्यू एस रीसेट और ओके कर देना है। ओके करने के बाद जो प्रोसेस है उस वो चलेगी खुद ब खुद यहाँ पर। तो ये अभी कमांड प्रॉम्प्ट खुल गया है, यहाँ पे ये W S reset dot E X E की प्रोसेस चल रही है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये Microsoft Store का लोगो है। तो और यहाँ पे लिखा है once the process is finished Microsoft Store will open and you will be able to update the clock app. ये प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद जो हमारा Microsoft Store है वो ओपन हो जाएगा और वहाँ से हम Clock App को अपडेट कर पाएंगे। तो अभी ये देख सकते हो कि जो Microsoft Store है वो ओपन हो गया है। अभी मैं अपडेट में देखूँ, लाइब्रेरी में जाके अपडेट में देखूँ तो यहाँ पे अभी मेरे को कोई Clock App देखने को नहीं मिल रही है जिसका जब मेरे को अपडेट देखने को मिला हो। यहाँ पे ऊपर सर्च कर लेते हैं, क्लॉक नहीं दिख रही, तो मेरे पीसी में तो नहीं ये वर्क कर रहा। तो इसमें लगा है by performing this step above you will be clearing the Microsoft Store cache and this method work on our test PC, so we encourage to you to try it out. तो उनके पीसी में ये उन्होंने चेक किया होगा तो काम कर रहा था। ये प्रोसेस करती क्या है, जो Microsoft Store का कैसे होता है उसे रिमूव कर देती है और उसके बाद जो न्यू अपडेट होते हैं उससे मिलने लगते हैं। तो ये मेरे पीसी में वर्क नहीं कर रहा। तो दूसरे जो बग है जो इस बिल्ड में आपको देखने को मिल सकता है वो है लेवल have wrong position. जो आपको यहाँ पे सिस्टम tray दिखती है तो उस पर अगर आप अपने माउस को ले जाते हो तो उसके जो टाइटल है वो देखने को मिलता है। तो बहुत सारे यूज़र हैं इस अपडेट के बाद उनका जो जो ये टाइटल मिल रहा है और नेम मिल रहा है वो उसकी पोजीशन सही नहीं है। इस फोटो में आप देख सकते हो कि एक यूज़र के जो सिस्टम tray का जो आइकन पे उसने अपने माउस को ले गया है तो जो टाइटल है वो अलाइनमेंट सही नहीं है। तो ये बग आपको देखने को मिल सकता है। थर्ड बग की बात करें तो वो है grey out button in Microsoft store. तो पिक्चर में आप देख सकते हो जो Microsoft Store है उसमें जो आई जो भी ऐप है उनमें ग्रे आउट दिख रहा है, जिससे कि पता नहीं पड़ पा रहा है कि इंस्टॉल बटन कहाँ पर है। आप फोटो में देख सकते हो कि कुछ इस तरीके का ग्रे आउट दिख रहा है। तो इस तरीके का ग्लिच आपके Microsoft Store में मिल सकता है। नेक्स्ट बग की बात करें वो है app icon not centred properly in taskbar. तो बहुत सारे यूज़र हैं जिन्होंने नोटिस किया कि इस अपडेट के बाद जो Taskbar में ऐप आइकन है वो सेंटर्ड नहीं है। अभी मेरे पीसी में सेंटर्ड दिख रहे हैं, लेकिन बहुत सारे यूज़र हैं उन्होंने नोटिस किया कि उनके जो आइकन है वो सेंटर में नहीं है। नेक्स्ट है duplicate icons in system tray. जो जो सिस्टम tray है यहाँ पर तो उनके पीसी में डुप्लीकेट आइकन देखने को मिल रहे हैं। और नेक्स्ट बग है Enlarged Widgets panel. तो जो जब हम विजेट पैनल को ओपन करते हैं उसके लिए हम विंडो की प्लस डब्लू प्रेस करते हैं तो जो विजेट पैनल ओपन हो जाता है। तो जो बहुत सारे यूज़र हैं उन्होंने नोटिस किया तो उनका जो विजेट पैनल है वो हाफ ऑफ स्क्रीन को कवर कर रहा है, जिससे कि बहुत बड़ा दिख रहा है, जो कि इश्यू क्रिएट कर रहा है। तो इस तरीके के जो बग हैं आपको इस बिल्ड में देखने को मिल सकते हैं।
अगर आप इंटरेस्टेड हैं Windows 11 से रिलेटेड ट्यूटोरियल और अपडेट की वीडियो देखने के लिए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को क्लिक करना है और साथ में बेल आइकन को क्लिक करना है और ऑल पे सेट कर देना है।